Hi guys, welcome back to new video. दोस्तों, इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं कि आप कैसे फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपको जाना है अपने क्रोम ब्राउज़र पर, जैसे कि मैं आ चुका हूं और यहां टाइप करना है कि W W dot mech dot G O V dot N P. अब जब जैसे टाइप करोगे आप, आपके पास आ जाएगा ऐसे। तो आपको यहाँ पर entrance at mech dot G O V dot N P में क्लिक करना है। तो जब आप क्लिक करोगे तो आपके पास ऐसे आ जाएगा। तो देखिए time for time left for registration करना thirty four days six hour two minute eighteen second बाकी है। तो हमें स्टार्ट करना है। रजिस्ट्रेशन में आप क्लिक करोगे, यहाँ पर स्टार्ट कर दोगे। तो जैसे कि एलिजिबिलिटी देख रहा है कि आप एलिजिबिलिटी पहले देखना चाह रहे हैं कि एलिजिबल है कि ना, तो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो मैंने तो बता दिया इस पर पहले वीडियो भी, अगर आप मेरे चैनल पर भी जाकर देख सकते हैं एलिजिबिलिटी कैसे है और रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट क्या क्या है, bank voucher, passport size, academic transcript, जैसे कि यहाँ पर है। जैसे कि इसके लिए भी मैंने वीडियो बना चुका हूँ, आप देख सकते हैं। वहाँ पर भी नोट लिखा है कि क्या क्या आपको चाहिए, तो यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आप नेक्स्ट करेंगे क्लिक कि अगर सब कुछ वहाँ का है तो बैंक वाउचर में क्या चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पर लिख रहा है अगर आप नेपालीज स्टूडेंट हो तो फोर थाउजेंड नेपाली में फॉर्म चार्ज है आपको। उसके बाद एट थाउजेंड है इंडियन या फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए। उसके बाद क्या क्या है, deferred provision for I P S connect, कैसे कैसे आप पे कर सकते हो, यहाँ पर सब लिखा है, फुल डिटेल यहाँ से पढ़ सकते हो आप जाके। उसके बाद आप फिर नेक्स्ट करोगे तो रजिस्ट्रेशन इंस्ट्रक्शन दिया है कि कैसे कैसे करना है। तो जैसे कि स्टार है जो कंपलसरी है, आपको फिलअप करना ही पड़ेगा उसे, तब आगे बढ़ सकते हैं। उसके बाद जैसे कि आपको जैसे कि कैसे नेम लिखना है, तो अगर तीनटा आपका नेम है, जैसे कि एक एग्जांपल दिया है गोपाल नाथ पराजुली नेम है आपको, तो फर्स्ट नेम में गोपाल हो गया, मिडल नेम नाथ हो गया, लास्ट नेम पराजुली हो गया, ये तो सब आपको आता ही होगा। जैसे कि यहाँ पर लिख कर एग्जाम्पल दिया है, यहाँ से पढ़ सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ का भी यहाँ पर देख सकते हैं कि क्या क्या दिया है। Date of birth and the permanent address must be match with the information, जैसे कि आप ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उससे मैच होना चाहिए आपको डेट ऑफ बर्थ और ओरिजिनल जो आपके एड्रेस है वो। अप्लीकेंट सिटीजनशिप या नेपालीज के लिए या फॉरेन के लिए पासपोर्ट और आधार कार्ड होना चाहिए, सब कुछ लिखा है उसमें। और डू नॉट प्रेस, जैसे कि एडिट करना है तो बैक बटन नहीं प्रेस करना है आपको, आ, करने का मतलब कि आप वहाँ से एडिट का ऑप्शन से कर सकते हैं, या आपका जैसे कि फॉर्म पे सेव कर सकते हैं, एडिट कर सकते हैं जितना बार चाहे। अगर एक बार आप फॉर्म सबमिट कर दोगे तो आपको एक दोबारा एडिट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, करने का मतलब फिर से आपको बैंक वाउचर कटाना को वही दिखा रहा है यहाँ पर। तो आप जैसे कि वही सब है, आप तो मैं बता चुका हूँ, आप पढ़ भी सकते हैं यहाँ से। और जैसे कि अब आप जैसे कि फ़ोटो के साइज़ की इन्फॉर्मेशन दे रहा है, तो फोटो कैसा होना, तो फोटो करने के लिए रिसेंटली खींचा हुआ आना चाहिए, जो, जो कि सिक्स मंथ से पहले का खींचा, लेकिन एक दो मंथ के बुझिए ना, या अब इन फिलहाल जाके खिंचा सकते हैं।
आ, जैसे कि 50% 30% हेड कवर होना चाहिए एरिया पार्ट, जैसे कि ब्लैक नहीं होना चाहिए, जैसे कि फ़ोटो है उसके जो बैकग्राउंड है वो पिछाड़ी का बैकग्राउंड ब्लैक नहीं होना चाहिए, जैसे कि यहाँ देख रहे हैं दे, दे रहा है। और जो मैक्सिमम साइज़ है जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, एक्सपोर्ट जो क्वालिटी है इमेज का जो कहने मतलब जी जेपीईजी में होना चाहिए, जैसे कि उसका मैक्सिमम जो रेजुलेशन है कहने मतलब three hundred fifty two three by three hundred होना चाहिए। और जो उसका इमेज साइज़ है जो मैक्सिमम कहने का मतलब टू हंड्रेड के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप जाएंगे तक आप जैसे कि आ जाएगा तब कहने का मतलब ऑल द जैसे कि स्टार दिया होगा वो फाइल कहने मैंडेटरी है, तो आप खोलेंगे तो उसके बाद जैसे कि आप नेपालीज है तो नेपालीज में टिक यहाँ लगा है, जैसे कि आप फॉरेन कर देंगे तो यहाँ फॉरेन में आ जाएगा, फॉरेन है तो फॉरेन में कर दिए, नेपालीज है तो नेपालीज में करिए, नेपालीज में ऑलरेडी है। तो बैंक वाउचर आप जो भी कटाए हैं या ऑनलाइन से पेमेंट से मोड ऑफ से किए हैं तो जो 6 डिजिट है लास्ट डिजिट का ट्रांजैक्शन नंबर वो या आपको यहाँ पर इंटर करना है यहाँ पर। उसके बाद आपको करने का मतलब जैसे कॉन्टैक्ट नंबर जो अपने बैंक वाउचर में रखे है वही काउंट कॉन्टैक्ट नंबर जैसे कि यहाँ पे भी लिख दिया है contact number mentioned in the bank vouchers और पेमेंट ट्रांजैक्शन लगा। उसके बाद ईमेल रखना है, तभी जाकर आपको ईमेल एड्रेस रख देंगे, इतना रख देंगे तब जाकर कंटिन्यू होगा। अगर आप नहीं रखेंगे या कंटिन्यू कहेंगे तो आपको कहेगा कि रखने के लिए ईमेल एड्रेस, और वो फिर से जब रखेंगे तो आपको कंटिन्यू होगा। चलिए दोस्तों आज के लिए है ही, और उसके बाद डिटेल वीडियो आएगा एक कैसे कैसे फिलअप कर सकते हैं। See you soon and hope कि you have understood something about the.